नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज की इस वीडियो रिपोर्ट में। और 2019 से 22 सेशन के जो भी पार्ट टू के आर्ट्स के स्टूडेंट हैं उनका प्रैक्टिकल परीक्षा का तिथि जारी कर दिया गया है। और देखिए, कुछ स्टूडेंट का ऐसा कमेंट आता है, वो देख कर के मुझे तो लगता है कि इनको पढ़ाई या तो छोड़ देनी चाहिए या तो कमेंट करना छोड़ देना चाहिए। सबसे पहले चीज़ कि कुछ चीज़ों से मैं डिसअपॉइंटेड हो जाता हूँ कि कल जब मैंने वीडियो बनाई तो एक लड़का बोलता है कि तुम्हारे पास पूरा रूटीन नहीं है, पूरा एग्जामिनेशन सेंटर का लिस्ट आ चुका है, तुम्हारे पास रूटीन है ही नहीं, तुम बकवास कर रहे हो। उसके बाद हाँ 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 मैंने उसे जो है चैनल पे से हाइड कर दिया, ठीक है। इसके बाद एक स्टूडेंट का कमेंट आता है, क्या कॉपी बनाना ज़रूरी है, पैसा खर्चा हो जाएगा, बेफालतू में पैसा हमारा वेस्ट हो जाएगा कॉपी अगर नहीं जमा कराया जाएगा प्रैक्टिकल का तो। यार देखो, ये तो तुम्हारा पर्सनल चॉइस है, तुम्हें बनाना है बनाओ कॉपी, नहीं बनाना मत बनाओ, बिना कॉपी के ही सेंटर पे चले जाओ। मेरे बोलने से और मेरे समझाने से तुमको नहीं समझ में आता है तो फिर डायरेक्टली तुम अपने एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंच जाओ और वहाँ पे जो भी बोला जाएगा, जैसे भी बोला जाएगा, मैनेज कर लो अपना। वहाँ पे बोला जाएगा कॉपी नहीं है, तुम्हें एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा, उसके बाद की गारंटी मेरी नहीं है। अभी जो भी आर्ट्स के स्टूडेंट है उनके लिए तिथि तीस तारीख से लेकर के पंद्रह अक्टूबर तक घोषित की गई है और आपको इसी बीच जो है आ, आपका परीक्षा का रूटीन देखने मिलेगा, यानी कि आपका जहाँ कहीं भी सेंटर बना है वो सेंटर आपके लिए पर्सनली रूटीन जो है जारी करेगी। हर एक कॉलेज अपने अपने सुविधा अनुसार जो है रूटीन जारी करेगी। कुछ कॉलेज दुर्गा पूजा के बाद रूटीन का डेट रखेगी, कुछ कॉलेज जो है आज से ही रूटीन का डेट निकाल देगी कि हाँ साइकोलॉजी का या फिर ज्योग्राफी का, होम साइंस का, इन सभी का जो प्रैक्टिकल का परीक्षा इस न इस तिथि से जो है ली जाएगी, ठीक है। अब कुछ स्टूडेंट का सवाल जेन्युइन है कि जिनका सेंटर लिस्ट कहीं नहीं बना, मतलब कहीं सेंटर नहीं गया है, सेंटर लिस्ट में कहीं पे भी नाम नहीं है, एल एन टी कॉलेज जैसे का जो है कहीं सेंटर नहीं बनाया गया, तो इसका क्या होगा? तो आपको क्या करना है, अपने कॉलेज जा कर के एक बार पता कर लेना है, क्योंकि जहाँ तक कि मुझे पता है और यूनिवर्सिटी से अपडेट आया है, जिनका भी सेंटर कहीं नहीं बनाया गया है उनका होम सेंटर ही रहने वाला है। लेकिन मेरी बातों पे पूरी तरीके से भरोसा मत करें, आपको मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप अपने अपने कॉलेज जाएं, एक बार वहाँ से पता कर लें, क्योंकि जा कर के वहाँ पता करने में कोई बुराई नहीं है। हो सकता है कोई टीचर आपको सही आंसर ना दे या बोलेंगे हमें पता ही नहीं है कि क्या है नहीं है। अपने प्राचार्य से मिलिए, उनसे जो एक बार बात करने की कोशिश करिए, क्योंकि आपको अपने प्राचार्य के बारे में और उनका नाम भी जानना ज़रूरी है। अब डिसअपॉइंटेड मैं इस बात से हो जाता हूँ यार कि इतना कुछ बताने समझाने के बाद ऐसा कमेंट देखने को मिलता है जहाँ पर कि स्टूडेंट या तो अपना गुस्सा व्यक्त कर रहे होते हैं या दूसरों का मजाक बना रहे होते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जो है वीडियो बना रहे हैं, क्यों? अपने लिए वीडियो बना रहे हैं, हाँ हमें अब, अब पैसा कमाना है। तो देखो, मैंने किसी को ना तो यूट्यूब बनाने से रोका है ना तो वीडियोस बनाने से रोका। आप लोग बेशक वीडियो बनाओ, बेशक आपको जो करना है, नेगेटिव बोलना है, पॉजिटिव बोलना है, बोलो, इसके लिए कोई रोक टोक नहीं है। और मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप क्या बोल रहे हो नहीं बोल रहे हो, मुझे जिससे फ़र्क पड़ना है उसी से फ़र्क पड़ता है। भाई आप लगते कौन हो मेरे? मैं एक सिर्फ आपकी हेल्प कर रहा हूँ और आप उस हेल्प के बदले में या तो मेरा मजाक बना रहे हो या तो आप अपने मन का ही कर रहे हो।
तो जो कमेंट देखने को मिलता है कि कॉपी बनाएंगे पैसा वेस्ट हो जाएगा, ये आपका पर्सनल चॉइस है, इस पर ना तो मैं कोई रिप्लाई दूंगा। आप ऊपर से नीचे लिखेंगे प्लीज़ रिप्लाई, मतलब कॉपी बनाए कि नहीं बनाए प्लीज़ रिप्लाई, ये कोई मतलब पूछने वाली बात है। आप खुद ही सोच करके देखिए कि अगर आपको बोला गया एग्जामिनेशन सेंटर पे बिना कॉपी के नहीं आएंगे तो फिर आप कैसे बोल सकते हैं कि कॉपी हम नहीं बनाएंगे तो चल जाएगा, या फिर हम कॉपी बनाएंगे तो पैसा वेस्ट हो जाएगा। ये सब कहाँ की बातें हैं, आप समझ में नहीं आता। एक स्टूडेंट ऐसा बात बोल सकता है, इससे अच्छा आप लोगों का किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जब एडमिशन होता, आपका असाइनमेंट बनाते बनाते हालत ख़राब हो जाता। मैं आपको लिख के देता हूँ, अगर आप इसके बाद ग्रेजुएशन के बाद कहीं पे भी हायर एजुकेशन के लिए जाइएगा, आपको इतना असाइनमेंट मिलेगा ना, आप सोचे भी नहीं होगे ज़िंदगी में। और असाइनमेंट में वो वो चीज़ें करनी पड़ेंगी जो आज तक आपने नहीं की है। तो आप हैंडीकैप हो चुके हो बिल्कुल, आपको ज़रूरत है अपग्रेड होने की, बट आप नहीं चाहते हो अपग्रेड होना तो क्या ही कर सकता है। कोई आता है कमेंट में गाली लिख के जाता है, कोई आता है अपना जात दिखा देता है, मतलब ऐसा उनका क्लास रहता है कि क्या ही बताएं, वो कुछ भी बोल के निकल जाना है। और ऐसे ऐसे स्टूडेंट को मुझे मजबूरन ब्लॉक करना पड़ता है। उसके बाद वो कहीं Telegram Group में ज्वाइन होकर के वहाँ आकर के भाषण करने लगते हैं। ये सब चीज़ बिल्कुल नाजायज़ है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं ना तो आपके अंदर शिष्टाचार होनी चाहिए। मुझे तो मतलब एकदम मैं तंग आ चुका हूँ कुछ स्टूडेंट से जो कि ये सब चीज़ें करते रहते हैं। हालांकि अच्छे स्टूडेंट की कमी नहीं है, बट मुझे क्या ही फ़र्क पड़ता है, है ना। दो तीन बुरे कमेंट आते हैं उससे मुझे क्या ही फ़र्क पड़ता है। आज बड़ा बुरा लगा है कि कल हमने वीडियो बनाई। इनफैक्ट मैं खुद की वीडियो की बात नहीं करूँ, दूसरे की भी यूट्यूब चैनल के अगर मैं विजिट करूँ, नाम नहीं लेना चाहूँगा, वहाँ पे भी यही सारी चीज़ें मुझे देखने को मिलती है। तो मैं सोचता हूँ कि छोड़ो यार, ये मुझे ही बोल रहे होंगे। नहीं नहीं, ये सबको बोल रहे होते हैं, ये सिर्फ मुझे ही टारगेट नहीं कर रहे, वो सबको टारगेट कर रहे हैं। अगर आप इतने ही तेज़ हैं तो आप जो है खुद अपना काम शुरू कर दीजिए, आप भी वीडियो बनाना शुरू कर दीजिए। हम गुस्सा ही दिला देते हैं आप लोग। इसके बाद यहाँ पे आप नीचे में जैसा कि देख रहे हैं, कहीं पे आ, किसी कॉलेज का सेंटर नहीं है। जैसे कि doctor R M L S college Muzaffarpur में साइकोलॉजी और ज्योग्राफी की जो है प्रैक्टिकल की परीक्षा तो हो रही है, लेकिन सेंटर नहीं बनाया गया। यही सेंटर लिस्ट सबके पास है, सिर्फ मेरे पास ही ये सेंटर लिस्ट नहीं है, सबके पास यही सेंटर लिस्ट है। और परीक्षा नियंत्रक जी के द्वारा यही सेंटर लिस्ट शेयर किया गया है। तो अगर नहीं है किसी कॉलेज का सेंटर तो हो सकता है होम सेंटर, आपको अपने कॉलेज जाके एक बार पता ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। और जो जेन्युइन कमेंट कर रहे हैं उनका मैं रिप्लाई कर रहा हूँ, आप प्रीवियस वीडियो पे जाके देख लो। मैं फालतू के कमेंट का रिप्लाई देना पसंद नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे फालतू का खुद ही बात करने का आदत नहीं है। और रिएक्ट मैं नहीं करता हूँ, रिएक्ट मैं तब करता हूँ जब ये लोग ओवर रिएक्शन देना शुरू कर देते हैं वीडियोस पे। मैंने देखा है एक वीडियो पे नहीं, लगातार तीन चार वीडियो पे जाके यही सेम कमेंट कर रहे हैं, तुमको नहीं पता है, तुमको नहीं पता है। ठीक है, तुमको पता है, अपना ज्ञान अपने पास रखो, तुमसे कोई ज्ञान नहीं मांगने आया है।
फालतू का मेरे को गुस्सा दिलाते हैं ये लोग, और इनके चक्कर में ये सोचते हैं क्या कि हमारे बोलने के बाद ये डीमोटिवेटेड हो जाएगा, काम नहीं करेगा। अबे तुम्हारे ऐसे डीमोटिवेटेड होना होता ना तो दो साल पहले ही ये सारा काम छोड़ चुका होता मैं। आज के वीडियो में बस यही है कि आपको अपना कॉपी बना लेना है। कॉपी बनाने के बाद अपने जो है कॉलेज में जाना है। कॉलेज में जाने के बाद जो है आपको वहाँ पे सिग्नेचर और स्टैंप लेना रहेगा अपने जो भी सब्जेक्ट के टीचर है उनसे, और कॉलेज का स्टैंप लेकर के, और जहाँ पे आपका सेंटर बना है वहाँ पे जाके आपको एग्जामिनेशन देना रहेगा। जहाँ अगर आपको सेंटर नहीं बना है ना, वो होम सेंटर ही होगा। एक बार अपने कॉलेज विजिट कर लो, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जहाँ पे सही से रिस्पॉन्स नहीं मिल पाता है, लेकिन आपको अपने कॉलेज से ही पूछना पड़ेगा, क्योंकि कॉलेज ही बेटर हेल्प कर पाएगी। क्योंकि प्रैक्टिकल की परीक्षा में पहली बार ऐसा हुआ है कि सेंटर लिस्ट बनाया गया है और सेंटर पे जो एग्जामिनेशन लिया जा रहा है, नहीं तो इससे पहले होम सेंटर पे ही परीक्षा लिया जाता था। क्योंकि जो पैसे का लेन देन का मामला सामने आया था, इसको लेकर के यूनिवर्सिटी ने ये जो सख्त कदम उठाए थे। और रही रिजल्ट की बात, कई स्टूडेंट पूछ रहे हैं रिजल्ट का जो है बताइए कि कब आने वाला है। तो रिजल्ट हो सकता है दिवाली से पहले आपको जो देखने को मिल जाए, या फिर दिवाली छठ के बाद ही देखने को मिलेगा, क्योंकि पंद्रह तक जो है आर्ट्स की जो है प्रैक्टिकल परीक्षा हो रही है, तो पाँच से छः दिनों में अगर जल्दीबाजी की तो कहीं जाके प्रैक्टिकल का मार्क्स चढ़ पाएगा। और जैसा कि यूनिवर्सिटी की तरफ से आदेश है कि रोज़ अपडेट करना है प्रैक्टिकल का मार्क्स, और जो भी चीज़ें हैं वो यूनिवर्सिटी टाइम पे जो कर देंगी, ऐसा टाइम यूनिवर्सिटी बता रही है। थ्योरेटिकल का जो है मार्क्स चढ़ाया जा रहा है, है ना, रिजल्ट जो है बनाया जा रहा है, प्रैक्टिकल का भी मार्क्स चढ़ा करके जल्द से जल्द रिजल्ट जारी करने की कोशिश की जाएगी। दिवाली से पहले रिजल्ट आए या दिवाली के बाद आए, ये आप जो है नीचे कमेंट करके बताइए कि क्या होना चाहिए, दिवाली से पहले या दिवाली के बाद रिजल्ट आना चाहिए। आज की वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए मैं चलता हूँ, धन्यवाद। और देखो मैं किसी को पर्सनली टारगेट नहीं कर रहा हूँ, जो ऐसा करते हैं मैंने उनके लिए बोला है, ठीक है। एंड सॉरी अगर बुरा लगा हो तो, ठीक है। तो तब तक के लिए मैं चलता हूँ, धन्यवाद।